तो बच्चा लोग, इंतज़ार हुआ ख़त्म, क्योंकि अब आ गया है आपके Jawahar Navodaya Vidyalaya entrance exam class six के लिए ऑनलाइन फॉर्म। आज की जो वीडियो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कौन से ऐसे बच्चे हैं जो कि Class 6 के लिए आवेदन कर सकते हैं और कौन से बच्चे हैं जो Class 6 के लिए आवेदन नहीं कर सकते। तो भाई फॉर्म भरने के पहले ये ज़रूर जान लें, अपने गार्जियंस को ज़रूर कह दें एक बार ये वीडियो देख लें, क्योंकि फॉर्म भरने पर अगर कोई गलती, छोटी सी छोटी गलती होने पर भी आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है और आपका नवोदय में पढ़ने का सपना टूट सकता है। तो चलो फिर देखते हैं, जैसा कि हमारा दिया गया नवोदय विद्यालय समिति admission notification to class six in Jawahar Navodaya Vidyalaya आज 2023 एंड 24। काफ़ी दिनों से लोगों को इंतजार था, काफ़ी बच्चे मैसेज करके पूछते थे टेलीग्राम पर, ठीक है, कमेंट बॉक्स में कि सर नवोदय का Class 6 का फॉर्म कब आएगा। तो ये फॉर्म आपका आ गया है, सेकेंड जनवरी से फॉर्म भरने शुरू हो गए हैं और इसके बारे में हम लोग जानेंगे कि कब तक फॉर्म भरा जाएगा। उसके पहले थोड़ी सी इसकी बेसिक जानकारी ले लेते हैं, जिन लोगों को नहीं पता कि भाई नवोदय विद्यालय में हमें क्या-क्या मिलता है, वो पहले बेसिक चीज़ें जान लें कि ये जो नवोदय विद्यालय होता है इसमें co educational residential school in every district, मतलब हर एक डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट में को एजुकेशनल रेजिडेंशियल, मतलब यहाँ पर लड़के लड़कियाँ दोनों एक साथ रहकर पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। और सेपरेट हॉस्टल होता है, बॉयज़ के लिए अलग, गर्ल्स के लिए अलग। सबसे बड़ी चीज़ है कि यहाँ पर फ्री एजुकेशन होता है, ठीक है। बोर्ड एंड लॉगिंग, मतलब रहने की जगह, खाने पीने सब कुछ, पढ़ाई लिखाई सब कुछ यहाँ पर फ्री होती है, ठीक है। Wide cultural exchange through migration scheme, मतलब माइग्रेशन स्कीम से, यानी आप एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाकर वहाँ के कल-, कल्चर के बारे में जान सकते हैं, ठीक है, वहाँ कल्चर के बारे में सीख सकते हैं। Promotion of sports and game, अगर आप स्पोर्ट्स एंड गेम्स में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो यहाँ एक अच्छा ऑप्शन मिलता है आपको स्पोर्ट्स और गेम्स में अपना करियर बनाने के लिए। साथ ही साथ NCC, scout and guides and NSS, ठीक है, इन सभी चीज़ों के बारे में भी आपको यहाँ पर मिलेगा। फिर स्पेशल फीचर इसके कुछ देख लेते हैं जो कि पढ़ाई से रिलेटेड है। जैसे यहाँ पर JEE main exam 2022 में नवोदय के 7585 स्टूडेंट्स थे, जिसमें से 4296 स्टूडेंट ने जेईई मेन 2022 क्वालिफाई किया। जेईई एडवांस की अगर हम बात करें तो 3000 स्टूडेंट थे नवोदयन और उसमें से 1010 स्टूडेंट्स क्वालिफाइड हुए। वहीं पर नीट की अगर हम बात करें इस साल के एग्जाम की 2022 की, तो उसमें 24,807 नवोदयन थे, जिसमें से 19,352 नवोदयन ने नीट 2022 क्वालिफाई किया। तो रिजल्ट इनका काफ़ी अच्छा रहता है, पढ़ाई के पर्पज़ से भी और स्पोर्ट्स के पर्पज़ से भी। अगर आप किसी भी फील्ड में जाना चाहते हो तो ये आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है, ठीक है। Best result in board class tenth and twelfth two thousand twenty one twenty two, यहाँ पर बोर्ड एग्जाम में भी इनका लास्ट सेशन में काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा। क्लास टेंथ का जो रिजल्ट था 99.71% था, वहीं क्लास ट्वेल्थ का जो रिजल्ट था वो 98.93% था, तो काफ़ी अच्छा है। अगर आप अच्छा क्लास सिक्स में नाइन्थ के कंपैरिजन में क्लास सिक्स में एडमिशन लेना आसान होता है, क्योंकि यहाँ पर आपको पूरी सीट मिल जाती है, वैकेंट सीट के लिए एडमिशन नहीं होता, यहाँ पर ओवरऑल सीट खाली होती है, ठीक है। आगे हम लोग जानेंगे इसके बारे में, फिलहाल अभी हम जान लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में कि भाई कौन-कौन से बच्चे हैं जो नवोदय विद्यालय का फॉर्म भर सकते हैं। Candidates who are bona fide residents of the district and studying in class fifth in the academic session 2022-23 in government or government recognized school in the same district where JNV is functioning and to which they are seeking admission। मतलब यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो बच्चे, ठीक है, जो बच्चे जिस स्टेट में पढ़ रहे हैं वहाँ का उनको, जिस भी डिस्ट्रिक्ट में पढ़ रहे हैं उसी डिस्ट्रिक्ट से वो नवोदय विद्यालय क्लास सिक्स के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे और उनके पास उसी डिस्ट्रिक्ट का रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए। यानी हिंदी में अगर हम बताएं तो इसका मतलब जिस ज़िले में आप पढ़ रहे हो उसी ज़िले के नवोदय विद्यालय में आप, अ, प्रवेश के लिए अपना एप्लीकेशन फॉर्म, अपना, अ, फॉर्म फिल कर सकते हैं और साथ ही साथ आपका जो निवास प्रमाण पत्र है वो आपके उसी जिले का होना चाहिए, ठीक है। Studied full academic session in each class and passed classes third, fourth and government और government recognise school and born between one five two thousand eleven to thirty four two thousand thirteen and both the dates inclusive. देखो यहाँ पर बात ये हो रही है कि भाई आप क्लास, गवर्नमेंट स्कूल में अगर आप पढ़ रहे हो या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल में, ठीक है, तो ही आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। यानी कहने का मतलब ये है कि भैया अगर आप गवर्नमेंट स्कूल में, यानी कहने का मतलब लगभग लगभग सारे स्कूल जो होते हैं वो गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड ही होते हैं। एक बार अपने स्कूल से कंफर्म कर लीजिएगा कि आपका स्कूल गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड है या नहीं है। और दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, केवल क्लास फिफ्थ का ही नहीं, आप क्लास थर्ड भी गवर्नमेंट स्कूल से पढ़े हो या रिकॉग्नाइज स्कूल से पढ़े हो, क्लास फोर्थ भी वहीं से पास आउट होना चाहिए और क्लास फिफ्थ भी वहीं से। अगर तीनों, अगर आप थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ गवर्नमेंट स्कूल या फिर गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल से पास हैं तो ही आप ये फॉर्म फिल कर सकते हो। साथ ही अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, ये फर्स्ट मई 2011 से थर्टीथ अप्रैल 2013 के बीच में है तो आप ये फॉर्म भर सकते हो। मतलब अगर आप एक पाँच दो हज़ार ग्यारह को पैदा हुए हैं या फिर इसके बाद की किसी भी डेट में 30 अप्रैल यानी 30/4/2013 तक के बीच में पैदा हुए हैं, अगर आप एक तारीख एक पाँच दो हज़ार ग्यारह को पैदा हुए हैं या 30/4/2013 को पैदा हुए हैं तो भी आप फॉर्म भर सकते हैं। और इनके बीच की अगर कोई आपकी जन्मतिथि है, डेट ऑफ बर्थ है, तो आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
अब आ जाते हैं यहाँ रिजर्वेशन पर कि रिजर्वेशन क्या मिलता है भैया। तो reservation at least 75% seat in a district will be filled by candidates from rural areas. मतलब जो बच्चे गांव के हैं, सबसे पहले तो 75% जो एडमिशन होंगे वो गांव के बच्चे के होंगे, ठीक है। बाकी जो 25% सीट बची है उसमें गांव और शहर के जो होंगे वो मेरिट के हिसाब से होंगे, ठीक है। यानी शहर के बच्चों के लिए थोड़ा मतलब कंपटीशन ज़्यादा होता है, लेकिन एडमिशन होता है, ठीक है। फिर reservation for S C, S T, O B C and divyang candidates as per government norms. और यहाँ पर रिजर्वेशन मिलता है S C, S T, O B C और जो दिव्यांग बच्चे हैं, ठीक है, जिनको कुछ फिजिकली प्रॉब्लम है चलने में, फिरने में, लिखने में, ठीक है, बोलने में, देखने में, तो उन बच्चों को कुछ गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग उनको कुछ रिजर्वेशन यानी आरक्षण दिया जाता है। Minimum one third of the seats are reserve for girl student. और जितनी भी सीट है उसका 1/3 जो सीट है वो गर्ल्स के लिए रिजर्व है, ठीक है। मतलब ऐसा ना सोच लेना कि बॉयज़ का एडमिशन नहीं होगा क्या, बिल्कुल होगा बॉयज़ का एडमिशन भाई। अब लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो भैया 2 जनवरी से इसका फॉर्म शुरू हो चुका है भरना, 2 जनवरी 2023 से, सेकेंड जैन 2013 से फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो गया है। और आप 31/1/2023 यानी 31 जनवरी 2023 तक आप ये फॉर्म भर सकते हो। वैसे डेट तो आपकी 31 तारीख की है, लेकिन आप ये फॉर्म जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी ही फिल कर दीजिए, क्योंकि बाद में जो सर्वर प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से फॉर्म भरने में भी प्रॉब्लम होती है, पता नहीं डेट आगे बढ़े या ना बढ़े, इसलिए उसका इंतजार ना कीजिए, जितनी जल्दी हो सके वो फॉर्म आप भर दीजिए, ठीक है। और जो आपका एग्ज़ाम होगा वो एग्ज़ाम आपका 29/4/2023 को यानी शनिवार को आपका एग्ज़ाम होगा, यानी 29 अप्रैल 2023 को नवोदय विद्यालय के लिए Class 6 का एंट्रेंस एग्जाम होगा। और ये आप फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। ये वेबसाइट दी गई है, इस वेबसाइट पर जाकर, वैसे डिस्क्रिप्शन में मैं भी आपको वेबसाइट की लिंक दे दूंगा, यहाँ से जाकर आप फॉर्म फिल कर सकते हो। तो यहाँ पर एच टी टी पी, ठीक है, slash double colon Navodaya dot G O V dot in, ठीक है, तो यहाँ पर आप जाकर अपना फॉर्म भर सकते हो। अब हम देखेंगे इसके बारे में कि आगे हमें क्या चीज़ें अभी इसके बारे में देखना है, ठीक है। हम पूरे फॉर्म के प्रोस्पेक्टस को पढ़ेंगे ताकि समझ लें कि भैया क्या चीज़ें आपके नवोदय एग्ज़ाम में कैसे कैसे आपका फॉर्म भरा जाएगा और क्या क्या चीज़ें आपके एग्ज़ाम में आने वाली हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दूसरी बात, अपने फ्रेंड्स में, अपने रिलेटिव्स में ये वीडियो शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि नाइन्थ में काफ़ी सारे बच्चे फॉर्म की डेट ओवर हो जाने के बाद उनको इस बात की जानकारी हुई कि नवोदय विद्यालय भी कोई चीज़ होती है, ठीक है, यानी ये भी कोई विद्यालय है जहाँ पर एडमिशन होता है, इसका फॉर्म आता है। इसलिए जो भी आपके जान पहचान में जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं सबको ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। मौसी के लड़के को, मामा के लड़के को, यानी मामा के फ़ोन पे, बुआ के फ़ोन पे, चाचा के फ़ोन पे, सबके फ़ोन पे ये जितने भी कॉन्टैक्ट हैं आपके व्हाट्सएप पर सबको शेयर कर दीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुँच सके। तो चलिए हम इसके पूरे प्रॉस्पेक्टस के बारे में पढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो ये है आपका प्रॉस्पेक्टस Jawahar Navodaya Vidyalaya class 6 के लिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test 2023 prospectus. अब हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं, जो इसके मेन मेन पॉइंट्स हैं उनके बारे में हम जान लेते हैं। है तो काफ़ी बड़ा, लेकिन यहाँ पर हमें केवल मेन पॉइंट्स के बारे में जानना है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये देख लो कि Jawahar Navodaya Vidyalaya selection test JNVST to class 6, the medium of instruction in JNV the mother tongue और religion language up to class 8 and thereafter English and mathematics and science and Hindi for social science, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लास 8 तक तो आपको मदर टंग में आपको पढ़ने को मिलेगा, और उसके बाद आप ज़्यादातर क्या मतलब क्या होगा कि thereafter the English और मैथमेटिक्स मैथ और साइंस एंड हिंदी, ठीक है, यानी आपको आगे की जो सोशल स्टडी या सोशल साइंस, इन सभी चीज़ें आपको आगे जनरली इंग्लिश मीडियम में पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मतलब मदर टंग तो आपका रहेगा ही रहेगा, लेकिन आप बाद में भी हिंदी सेलेक्ट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर इंग्लिश जो है वो प्रेफरेंस ज़्यादा है। अब हम आगे देख लेते हैं, यहाँ पर जो फीस वगैरह है वो फ्री रहेगी। उसके अलावा यहाँ पर क्या दिया गया है कि देखो ये ऑब्जेक्टिव ऑफ द स्कीम दिया गया है, इसमें क्या दिया गया है, to provide good quality modern education including a strong component of culture in inculcation of value and awareness of the environment, adventure activities and physical education of the talented children pro, uh, predominantly from rural areas। मतलब यहाँ पर रूरल एरियाज के बच्चों पर मतलब ज़्यादा ये इसका उद्देश्य यही है कि जो गांव के बच्चे हैं उनको जो जिस तरह की उनको फैसिलिटी नहीं मिल पाती गांव में, वो सारी फैसिलिटी यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर to promote rational national integration through migration of student from Hindi to non Hindi speaking state and vice versa. मतलब यहाँ पर जैसे माइग्रेशन होता है बच्चों का कि एक लैंग्वेज बोलने वाले जो स्टेट है ना, जैसे हिंदी हम बोलते हैं तो हिंदी वाले बच्चों को दूसरे कर्नाटक, उड़ीसा ऐसी जगहों पर भेजेंगे जैसे कि उनका कल्चर जो है वो एक्सचेंज हो सके, यानी हमें अदर कल्चर के बारे में भी जानकारी मिल सकेगी, ठीक है। तो यहाँ पर खैर वो चीज़ें हमको नहीं जानना, हमको तो अभी यहाँ ये समझना है कि स्टेट यानी कहाँ कहाँ पर कौन से नवोदय विद्यालय हैं। इस समय प्रेजेंट की बात करें तो सेव 649 विद्यालय जो हैं वो अभी तक चल रहे हैं आपके 27 स्टेट और एट यूनियन टेरिटरीज में। यहाँ पर आपको लिस्ट दी गई है कि कहाँ पर कितने नवोदय विद्यालय हैं किस स्टेट में। जैसे आंध्र प्रदेश की बात करें तो आंध्र प्रदेश में आपके थर्टीन प्लस टू, ठीक है, यानी कि कुल फिफ्टीन नवोदय विद्यालय हैं। अरुणाचल प्रदेश में सेवनटीन है, आसाम में ट्वेंटी सेवन है, बिहार में थर्टी नाइन है, चंडीगढ़ में एक है, छत्तीसगढ़ में ठीक है ट्वेंटी एट है, दादरा एंड नागर हवेली में थ्री है, दमन दीव सॉरी दिल्ली में दो है, ठीक है, और उसके बाद गोवा में दो है, गुजरात में थर्टी फोर है। तो इस तरह से आपके अगर हम यूपी की बात करें तो भैया यूपी में मुझे लगता है सबसे ज़्यादा नवोदय विद्यालय हैं और वो हैं टोटल आपके सेवेंटी सिक्स, ठीक है ना। यहाँ पर देखो seventy five and plus one तो सेवेंटी सिक्स, ये जो प्लस वन करके लगा हुआ है ना, ये उन जगहों के लिए है जहाँ पर ज़्यादा S C S T candidate मतलब पॉपुलेशन ज़्यादा है S C S T candidates की, वहाँ पर ये एक जो प्लस वन दिया है वो एक्स्ट्रा चलाए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा जवाहर नवोदय विद्यालय में कितनी सीटें हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय में जो सिलेक्शन टेस्ट होगा क्लास सिक्स के लिए, ये मतलब 2023-24 में ये सैटरडे 29 अप्रैल 2023 को होगा और ये शुरू होगा आपका 11:30 पर। और फॉर्म भरने की लास्ट डेट जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि थर्टी फर्स्ट जनवरी 2023 है। यहाँ पर सिलेक्शन के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें लेनी है, फॉर्म भरने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहली चीज़ तो आपके पास जो फोटो होना चाहिए उसका जो साइज है वो टेन टू हंड्रेड के बी के बीच में होना चाहिए। और क्या चाहिए आपको, देखो ये चीज़ें तैयार रखिएगा फॉर्म भरते समय। Certificate verified by the head master mentioning the detail of candidate in the prescribed format, मतलब नीचे एक फॉर्मेट दिया गया है इस फॉर्म के नीचे, उस फॉर्म के प्रिंट आउट निकलवाइएगा और उसे जाकर अपने स्कूल के प्रिंसिपल से, हेडमास्टर से उस फॉर्म को वेरीफाई कराइएगा, वो भर देंगे। फिर आपकी एक फ़ोटोग्राफ लगेगी, एक सिग्नेचर, पेरेंट्स का सिग्नेचर लगेगा, कैंडिडेट का सिग्नेचर लगेगा, ठीक है, और आधार डिटेल हो या फिर आपका कोई रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट हो जो कि गवर्नमेंट अथॉरिटी ने इशू किया हो। फिलहाल आधार कार्ड सबके पास होगा तो आधार से ही फॉर्म भरिएगा, वो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ें थी। साथ ही साथ यहाँ पर in all JNV help desk be available to assist the candidate और parent to upload application free of cost. मतलब यहाँ पर जो फॉर्म की फ़ीस है वो बिल्कुल फ्री होगी। अगर आप साइबर कैफ़े से जाएंगे तो साइबर कैफ़े वाला जो भी आपसे बीस, तीस या पचास रुपये चार्ज करे वही होगा। फिलहाल नवोदय विद्यालय आपसे कोई भी फीस नहीं लेता है। फॉर्म भरने के पास आ, आपका मोबाइल जो होगा वो एक ओटीपी से वेरीफाई किया जाएगा, जिस पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो है वो एसएमएस के थ्रू आपके पास भेजा जाएगा। तो वही नंबर दीजिएगा फॉर्म भरते समय जो नंबर हमेशा के लिए ऑन रहता हो, ऐसा नहीं कि एक महीने दो महीने बाद बंद हो जाए, नहीं तो बाद में फिर एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में भी प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी।
और एडमिट कार्ड की अगर हम देखें तो एडमिट कार्ड जो होगा वो आपके अप्रैल के पहले हफ्ते में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, जिस प्रवेश पत्र जिससे आप परीक्षा दे पाओगे। उस एडमिट कार्ड पर आपका नाम, आपके फ़ोटो, ठीक है, और आपके जिस विद्यालय में, जिस स्कूल में आपका एंट्रेंस होना है उसके बारे में जानकारी रहेगी और आपका रोल नंबर रहेगा। फिर रिजल्ट जो होगा वो जून या जुलाई के महीने में आपका, अप्रैल के महीने में पेपर होगा, जून तक में आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। रिजल्ट जो होगा वो भी इसी साइट पे आपको मिल जाएगा, W W dot Navodaya dot G O V dot in पर, ठीक है। और यहाँ पर ये सिलेक्शन का जो प्रोसेस है, बाकी बहुत सारी बातें दी गई हैं, उनके बारे में हम लोग आगे वीडियो में बात करेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अब यहाँ पर हम समझ लेते हैं कि कौन-कौन एलिजिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा कि only the bonafide resident candidate from the district concerned where the Jawahar Navodaya Vidyalaya has been located are eligible to apply for admission. मतलब जहाँ का आपके पास सर्टिफिकेट है, जहाँ के आप के पास रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट, निवास प्रमाण पत्र है, आप वहीं से ही फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। Candidate has to study class fifth in any of the government और गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल। इसके बारे में हमने पहले ही पढ़ लिया है कि 2022-23 में वो बच्चा किसी भी गवर्नमेंट या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल में क्लास फिफ्थ में पढ़ रहा हो, ठीक है, या फिर कैंडिडेट हुआ है पास्ट फिफ्थ बिफोर 2022-23 और repeated candidate are not allowed. और जो बच्चे 2022-23 में एग्ज़ाम पास कर चुके हैं उससे पहले, ठीक है, उससे पहले जो क्लास फिफ्थ का एग्ज़ाम पास कर चुके हैं या जिन्होंने पहले कभी फॉर्म भरा है, थर्ड में थे या फोर्थ में थे और आपके पेरेंट्स ने आपका फॉर्म फिल करवा दिया हो कि चाहो देखो एंट्रेंस कैसे होता है, तो अब वो बच्चे फॉर्म दोबारा नहीं भर पाएंगे। डेट ऑफ बर्थ के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि भाई अगर आपकी जन्म, आपका बर्थ 1/5/2011 से 30/4/2013 के बीच में हुआ है तो ही आप ये फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा A candidate seeking admission in class 6 must have studied and passed class 3rd, 4th and 5th from government or government aided or recognized school, ठीक है, spending one full academic session in each class. मतलब जो भी बच्चा थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ गवर्नमेंट स्कूल या गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड स्कूल या फिर गवर्नमेंट एडेड स्कूल से तीनों चारों तीनों क्लास से पास किया है पूरे साल पढ़ के, वही ये फॉर्म भर सकता है, ठीक है। और जो बच्चा दोबारा से रिपीट फॉर्म भरेगा वो फॉर्म इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएगा, क्योंकि ये बाद में चेकिंग होगी इसकी और फिर आपको वो बता दिया जाएगा कि आप ये फॉर्म नहीं भर सकते हो, ठीक है। मैंने आपको रिजर्वेशन के बारे में सारी बात बता दी, तो वीडियो काफ़ी लंबी करने का कोई मतलब नहीं, जो जो चीज़ें थी वो मैंने आपको सारी बातें यहाँ पर बता दी, ठीक है। और डॉक्यूमेंट में मैंने बता दिया कि आपको कौन-कौन से ये डॉक्यूमेंट सबमिट होंगे जब सिलेक्शन होना होगा, तब ये चीज़ें आएंगी। तो इसके बारे में हम लोग बाद में बात करेंगे, अभी तो हम लोगों को एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करनी है। तो एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों की क्लासेज मिलेंगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और सेंटर जो एग्ज़ाम होगा वो या तो आपके ज़िले के नवोदय स्कूल में होगा या फिर किसी भी स्कूल में, आपके नज़दीकी स्कूल में, आपके ज़िले के किसी भी स्कूल में आपका एग्ज़ाम कराया जा सकता है। एग्जामिनेशन का जो लैंग्वेज होगा, ठीक है, किस भाषा में पेपर आएगा, ये भी काफ़ी सारे बच्चे पूछते हैं। तो भाई देखो, एक तो आ, हिंदी जो होगी वो हर जगह पर होगी, साथ ही इंग्लिश का हिंदी इंग्लिश तो सेम होगा, और बाकी जो जहाँ की रीजनल लैंग्वेज जहाँ की भी होगी उस भाषा में भी स्टूडेंट अपना पेपर दे सकता है। जैसे अंडमान और निकोबार में हिंदी, इंग्लिश, तमिल, उर्दू और बंगाली ये आपके पास ऑप्शन होंगे, ठीक है, आप किस लैंग्वेज में पेपर देना चाहते हो। आंध्र प्रदेश में हिंदी, इंग्लिश, तेलुगु, मराठी, उर्दू, उड़िया और कन्नड़, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में हिंदी और इंग्लिश है, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा भाई कि आप किस भाषा में आप पेपर देना चाहते हो। जम्मू जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स के लिए अगर हम देखें तो उनके पास हिंदी, इंग्लिश और उर्दू तीनों माध्यम होंगे कि आप इस माध्यम में पेपर दे सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर एग्ज़ाम में बात कर लेते हैं कि एग्ज़ाम में क्या क्या चीज़ें आपके आने वाली हैं। तो ये जो एग्ज़ाम होता है, ठीक है, यहाँ पर आपके तीन सब्जेक्ट आते हैं। एक तो हो गया मेंटल एबिलिटी टेस्ट, ठीक है, जिसमें रीजनिंग बोलते हैं हम, तर्क शक्ति। फिर आता है अरिथमेटिक टेस्ट जिसको हम अंक गणित बोलते हैं, और लैंग्वेज टेस्ट, यानी यहाँ पर आपका लैंग्वेज का टेस्ट होगा। जिस भी लैंग्वेज आपने अप्लाई किया होगा, अगर आप हिंदी अप्लाई करेंगे तो हिंदी होगा, इंग्लिश अप्लाई करेंगे इंग्लिश होगा, ठीक है, आप जो भी लैंग्वेज अप्लाई करेंगे उस लैंग्वेज का आपका पेपर होगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की बात करें तो मेंटल एबिलिटी के 40 क्वेश्चन होंगे 50 मार्क्स के, और इसके लिए आपको 60 मिनट का टाइम दिया जाएगा। अरिथमेटिक टेस्ट में यानी मैथ्स के, गणित के 20 क्वेश्चंस होंगे और 25 मार्क्स के होंगे, जिसके लिए आपको 30 मिनट्स मिलेंगे। और लैंग्वेज टेस्ट के लिए जो भी भाषा आप चुने होंगे उसके लिए आपको 20 क्वेश्चंस मिलेंगे, उसके 25 मार्क्स होंगे और इसके लिए आपको 30 मिनट्स मिलेंगे। यानी ओवरऑल 80 question, 100 marks and 2 hours का टाइम मिलेगा। 80 क्वेश्चन, 100 अंक और 2 घंटे का समय आपको मिलेगा। और ये जो क्वेश्चन होंगे ये आपको ओ एम आर सीट पर भरने होंगे। ओ एम आर सीट जो होगी वो आपको इस तरह से आपको 4 ऑप्शन दिए होंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको जो भी आपका ऑप्शन सही लगता है, जैसे यहाँ पर सी ऑप्शन भाई साहब को सही लगा तो उन्होंने सी को पूरी तरह से काला कर दिया है। और आप ये यूज, आप पेंसिल का यहाँ पर यूज नहीं कर पाओगे, यहाँ पर आप ब्लैक या फिर ब्लू बॉल पॉइंट पेन का यूज करोगे। जो आपके पास डॉट पेन होती है ना, ब्लैक या ब्लू, ठीक है, आप यही दो कलर यूज कर सकते हो, किसी और कलर का यूज नहीं कर सकते, पेंसिल का यूज नहीं कर सकते। इन सभी चीज़ों के बारे में मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। यहाँ पर इस तरह का आपका पेपर होता है। पेपर मैंने काफ़ी सारी ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। अब देखो, जैसे यहाँ पर आपको दिया गया है कि इस क्वेश्चन में आपको पहचानना है कि out of the four figure three figure are similar in some way and one figure is different, मतलब तीन फिगर सेम है, एक अलग है, पहचानो कौन सा एक अलग है, ये देखना हमको। तो भैया देखो, यहाँ पर लाइन इस अंदर है, यहाँ पर लाइन अंदर है, यहाँ पर लाइन अंदर है, लेकिन यहाँ इस वाले में लाइन बाहर है, तो इसका मतलब ए ऑप्शन जो होगा ये सही होगा। तो इस तरह से ईजी ईजी क्वेश्चन आते हैं।
जो कि आपको तैयारी इस चैनल पर आपको अच्छे से करवा दी जाएगी। फिलहाल अब हम बात कर लेते हैं कि जो प्रिंसिपल साहब से हमें अपना फॉर्म फिल करवाना है वो फॉर्म हमारा कैसा होगा, ठीक है। तो लास्ट में, एकदम लास्ट में आओगे, प्लस ये प्रॉस्पेक्टस आप डाउनलोड कर पाओगे हमारे टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप ये डाउनलोड करके आप प्रिंट आउट निकाल लोगे, ठीक है। ये है आपका स्टडी सर्टिफिकेट। आप इकतीस जनवरी के पहले, फॉर्म भरने के पहले अपने प्रिंसिपल से ये फॉर्म आप फिल करवा लीजिएगा, ठीक है। इस पर उनकी साइन और सिग्नेचर ऑफ हेडमास्टर, उनकी मोहर यहाँ पर लग जाएगी। साथ ही साथ अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपको ये अपने जो आपके यहाँ जन सेवा केंद्र वगैरह या जो ई मित्र वगैरह चलते हैं वहाँ से आप अपना ओबीसी सर्टिफिकेट बनवा सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी। और ये देखो सुंदर साहब का J N V S T two thousand twenty three exam date twenty nine April two thousand twenty three. तो ये सारी जानकारी थी और उम्मीद करूंगा कि आपको सारी बातें समझ में आएंगी। अगर कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। और रेगुलर क्लासेस आपकी यहाँ पर स्टार्ट होने वाली हैं, बिल्कुल आपको बुक्स बता दी जाएंगी कि कौन सी बुक आपके लिए परफेक्ट होगी। तो उम्मीद करूंगा आपको सारी चीज़ समझ में आई है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ ये वीडियो अपने दोस्तों को, अपने स्कूल ग्रुप्स में, अपने रिलेटिव्स को, अपने रिश्तेदारों को, ठीक है, सबको भेज दीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। तो चलिए फिर बच्चा लोग पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए, फिर मिलते हैं अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।